Hello dear student, we have come again to teach you maths. I am your class teacher. Okay, let's start the math. Okay, this is your lesson thick and thin. Thick means होता है मोटा और thin means होता है पतला। जैसा कि आप लोग को पिक्चर में दिख रहा है, ये देखिए, ये मोटा लॉग मीन्स मोटा गट्ठा है लकड़ी का और ये क्या है, पतला है। तो अब हम एक्सरसाइज करते हैं। देखिए क्वेश्चन में लिखा है tick the object thick means जो चीज़ें मोटी हैं उसमें हमें टिक करना है और thin मीन्स जो चीज़ें पतली हैं उसमें हमें क्रॉस करना है। तो आप लोग को दिख रहा है ये क्या है, ये वाला क्या है, ये thick मीन्स मोटा है, तो इस पर हम लोग क्या करेंगे, टिक करेंगे। और ये क्या है, पतला है, thin मीन्स पतला, तो इस पर हम क्या करेंगे, यस, इसमें हम क्रॉस करेंगे। चलिए नेक्स्ट करते हैं। ये आपको दिख रहा है रोप, रस्सी, ये वाली क्या है, पतली है और ये वाली क्या है, मोटी है। तो जैसा कि ऊपर लिखा हुआ था Thick चीज़ों पे मतलब मोटी चीज़ों पे हमें टिक करना है और पतली चीज़ों पे हमें क्रॉस करना है। ओके ओके बच्चों, अब हम लोग नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। इसके पहले हम लोगों ने Thick और thin पढ़ा था, अब हम लोग पढ़ेंगे हैवी और लाइट। ओके, तो जैसा कि पिक्चर में आप लोग को दिख रहा है, पिक्चर में क्या दिख रहा है आप लोग को, लॉयन एंड रैट। तो लॉयन क्या होता है, जंगल का राजा, the king of the forest. And rat, rat आप लोगों ने अपने घर में देखा होगा, वो क्या होता है, छोटा सा होता है। और लॉयन क्या होता है, बड़ा होता है। तो हमें इस एक्सरसाइज में क्या करना है, पहला देखिए tick the heavy object means जो ऑब्जेक्ट हैवी है मतलब भारी है उस पर हमें टिक करना है और जो लाइट मीन्स हल्का है उस पर हमें क्रॉस करना है। तो पिक्चर में आप लोग क्या दिख रहा है, रेड क्या होता है, हैवी होता है या लाइट होता है, बताइए। हाँ, रेड क्या होता है, लाइट होता है, तो इसको हम क्या करेंगे, क्रॉस करेंगे। और नेक्स्ट है लॉयन। लॉयन क्या होता है, क्या उसको हम लोग अपने हाथ में उठा सकते हैं, नहीं। लॉयन क्या होता है, भारी होता है, मीन्स हैवी, तो इस पर हम लोग क्या करेंगे, टिक करेंगे। नेक्स्ट है, आप लोग को ये सी और सौ में इस झूले को देखो कुछ याद आ रहा है? हम्म, आप लोग स्कूल में झूले पे क्या करते थे, झूलते थे। चलिए अब हम लोग अपना वर्क स्टार्ट करते हैं। एक साइड आप लोग को दिख रहा है ये क्या है, पाइनएप्पल और ये नट। ओके, तो पिक्चर में आप लोग दिख रहा है कि पाइनएप्पल हैवी होगा या नट, क्या हैवी होगा, पाइनएप्पल क्या होगा, हैवी होगा, तो इसको हम टिक करेंगे। और नट क्या होगा, लाइट मीन्स हल्का होगा, तो इसको हम लोग क्रॉस करेंगे। ओके, ओके स्टूडेंट, अब हम लोग नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं। फार एंड नियर क्या है, क्या पढ़ना है अब हम लोग को? Far and near. Far means होता है दूर और नियर मीन्स होता है पास। तो let's start. Question है हमारा, tick the butterfly that is far. जैसा कि आप लोग को पिक्चर में दिख रहा है, ये क्या है? फ्लावर और ये butterfly. What is the colour of butterfly? Blue. And next ये भी क्या है हमारा? बटरफ्लाई। ओके, अब इसमें कह रहा है हम लोग को क्या करना है कि जो बटरफ्लाई फार मीन्स दूर है उस पर हम लोग को टिक करना है, और जो बटरफ्लाई फ्लावर के पास है मतलब नियर है उसे हमें क्रॉस करना है। तो जैसा कि पिक्चर में दिख रहा है ये आप लोग की क्या है? फ्लावर है। क्या है ये? फ्लावर। और फ्लावर के नियर मीन्स पास जो बटरफ्लाई है तो कौन से कलर की बटरफ्लाई है? यस, ब्लू कलर की। तो उसे हमें क्रॉस करना है। क्रॉस हम लोग इस बॉक्स में करेंगे। ओके, नेक्स्ट है फार बटरफ्लाई मीन्स जो बटरफ्लाई दूर है उसे हमें टिक करना है इस बॉक्स में। ओके ओके बच्चों, अभी तक हम लोगों ने फार और नियर की प्रैक्टिस कर ली है। एक बार फिर से हम लोग प्रैक्टिस करते हैं। ओके, तो नेक्स्ट पिक्चर में आप लोग को दिख रहा है, what is this? क्या है ये? क्या दिख रहा है आप लोग? हम्म, ये क्या है? ये बर्ड है और ये काइट एंड नेक्स्ट बर्ड ये। तो how many birds? Two birds and one kite. Okay, next अब अपना वर्क स्टार्ट करते हैं। ऊपर क्वेश्चन में दे रहे हैं, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है tick the bird that is near, means हमें उस बर्ड को टिक करना है जो काइट के नियर है। ओके, और उस बर्ड को क्रॉस करना है जो काइट के अवे मीन्स उससे दूर, मीन्स फार मीन्स दूर है। तो नियर मीन्स क्या होता है? पास, और फार मीन्स दूर। तो नियर कौन सी बर्ड है हमारी? ये ब्लू वाली, तो इसको हमने टिक कर दिया। और फार मीन्स दूर, दूर कौन सी बर्ड है हमारी? ये येलो वाली, तो इसको हमने क्या कर दिया? क्रॉस। ओके बच्चों।